बगवान वरोसे अब देखिए सब्सक्रिप्शन जो है होता कितने परकार का है सबसे पहले सब्सक्रिप्शन होता क्या है हम इसको समझते हैं सब्सक्रिप्शन में जो नॉन प्रॉफिट और्गनाईजिशन समधा था क्या था जिसका काम होता है लोगों का एक तरीके से भला लेते हैं तो उनसे परवानेंटली हमें कुछ न कुछ पैसे मिलते रहते हैं चंदा जैसे कि मैं एक एक्जामपल लेता हूँ आपने हॉस्पिटल में सुना होगा ट्रस्टी है ये कॉलेज में आपने सुना होगा ये trustee हैं तो ये trustee basically क्या होते हैं जो college में और hospital में आपने सुना है trustee basically होते वो है जोकि उनके साथ जुट जाते हैं जो बड़े बड़े लोग होते हैं जिनके पास बड़े सारे पैसे होते हैं वो सोचते अब तो हमने पूरी जिंदगी कमा लिया है अब लोगों की हमें भलंए करने हैं तो वो क्या करते हैं किसी klub का member बन जाते हैं klub का मतलब क्या है किसी hospital में जाके जूर जाएंगे कोई school में जाके जूर जाएंगे और उनके school के development पर बहुत सारा पैसा देते रहते हैं वो या आप मेरे साथ जुड़ना चाहते हो जैसे कि मैंने school होना है मैंने बोला भाई आप जो भी भलाई का काम करना चाहते हो आजाओ मेरे साथ आपने बोला सर हम भी करेंगे भलाई का काम सब ने बोला हम भी करेंगे भलाई का काम मैंने बोला well done very good आप सब भलाई का काम करने चाहते आगए आप मेरे साथ और मैंने अब बोला आपको के चलिए आप सब मेरे साथ जुड़ेंगे तो मुझे कैसे पता चलेगा, आप हर साल मुझे 10-10,000 रुपे देंगे, 10-10,000 रुपे आप मुझे हर साल देंगे, और मैं आपको अपने साथ जोड के रखूँगा, आपको सारी जानकारी दूँगा, आपको सारी information दूँगा, तो 10-10,000 रुपे देंगे, आपका क्या जवा ठीक है सर, हम 10-10,000 देंगे, तो मेरी जो construction या फिर मेरा जो रख रखाओ का खर्चा होगा, institute का, वो आपके पैसे से तो मैं करूँगा, तो मेरा income का source क्या होगा, एक तरीके से आप लोगों से मैं थोड़े-थोड़े पैसे ले रहा हूं, उसको बोलते हैं, मैं आपसे subscription, ठीक है, चलिए, ओके सर, चंदा ये होता है, इतना असान सा बात है, हाँ जी, अब चंदे डिफरेंट डिफरेंट तरीके से मिलते हैं, आपको ये बहुत जादा बहुत बच्चे परिशान रहते हैं, बहुत बच्चे बोलते हैं, सर ये topic बस अच्छे से समझा दो, तो म मैं इस topic में थोड़ा time भी ले लो, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, इसके अंदर कितने part में मैं इसको बाट दूँगा, एक बाट दूँगा, मैं simple, simple, okay, sir, simple, एक मैं बाट दूँगा, जहां पे आपको member given होगा, member given, given, ठीक है, sir, एक simple, और एक जगह मैंने बाट दिया, member given, या तो मैं इसको ऐसा करता हूँ, दो ही part में रखता हूँ, एक कर देता हूँ, member, member given, इसको मैं part में तोड़ूँगा, ठीक है, अब subscription हमारे लिए क्या होता है, subscription हमारे लिए income होगा, इस बात को ध्यान रखना है, ठीक है, अब आप मुझे एक बात बताईएगा, फटा-फट, आप मुझे YouTube पे जितने बच्चे ना, एक बार आप क्योंकि यहां पे live तो दिख रहा है, लेकिन पता नहीं क्या disconnection हुआ है, आप मुझे एक बात बताईएगा, जो भी application पे हैं, कोई बात नहीं, ठीक है, application पे जितने बच्चे हैं, मैंने 2010 में आप सब को अपने साथ जोड़ा, आप सब मेरे साथ जुड़ चुके हो, 2010 में माल लेता हैं कि आप कितने बच्चे live जितने भी हो, माल लेता हैं कि मैं 100 बच्चे, हंड्रिड आप सब जुड़ गए, और मैंने आप सभी से बोला कि आप मुझे 10-10 हजार रुपे दें, तो बताईए मुझे total पैसा कितना मिलेगा, जल्दी जल्दी बताईए कितना पैसा मिलेगा, मुझे जवाब चाहिए कितना पैसा मिलेगा, जल्दी जल्दी बताईए, हैं एक्षे कह रहा है हजार रुपे मिलेगा मैंने कहा भाई मैं सो मेंबर है मेरे सो आप सब मिलके सो स्टूडेंट हो जो मेरे इंस्ट्यूट को सवारना चाहता है मेरे इंस्ट्यूट को सवारने के लिए आप सब तयार हो और आप सो मिंबर हो और हर कोई بोलता है कि हम 10, 10,000 रुपे एन्वाल देंगे तो आप मुझे बताइए कितने पैसे दोगे मुझे जल्दी जल्दी बताइए कितने पैसे दोगे अब एक और जवाब दें सिंपल सा मैं दीरे से एकदम लेके चल रहा हूँ थोड़ा patience रखिएगा आप में से एक आप में से एक ऐसा है जो बहुत अमीर है अमीर है अमीर कैसे लिखेंगे अमीर है ठीक है न और यह जो आपने मुझे 10 लाख जवाब दिया तो आप मुझे 10 लाख रुपे दोगे तो यही तो मेरी income होगी यही तो मेरी income होगी और annual income होगी इसका मतलब यही तो मेरा subscription है तो बड़ा simple सा basic सा question था और basic सा आपने answer दिया कि sir आपको 10 लाख रुपे मिलेंगे और 10 लाख रुपे आपके क्या माने जाएंगे income माने जाएंगे बिल्कुल correct जवाब यह 10 लाख रुपे मेरे क्या होंगे income होंगे चलिए अब एक अमीर वेक्ति है एक वेक्ति अमीर है मान लेते हैं यह आप हो आप अमीर वेक्ति हो आपने बोला कि मैं आपको मैं आपको 2 साल का 81 पैसा दूँगा 2 साल का 81 पैसा दूँगा 10,000 इंटू में 2 2 साल का यानि मैं 20,000 दूँगा सब ने 10,000 दिए एक अकेला ऐसा है जो कि बोलता है मैं 2 साल का दूँगा बताओ टोटल पैसे कितने रिसीव हुए जल्दी बताईए टोटल पैसे कितने रिसीव हुए जल्दी बताईए टोटल पैसे कितने रिसीव हुए जैट बॉक्स इधार है अरे अभी तक किसी का जवाब नहीं आया आ गया हरिंदर भी कहता है अरे इशा ने बोला एक लाक दस अजार नहीं हरिंदर कहता है एक गलत हो गया अरे भाई साब हरिंदर तो बिल्कुल हिंदी मे लिख रहे हैं कोई बात नहीं तो हमें मिलेगा मैं बता देता हूं आपको जो हमें टोटल मिलेगा वो मिलेगा 10,000,000 तो मिलने ही थे एक वेक्ती ज़्यादा दे रहा है तो 10,000,000 मिलेंगे Agree? 10,000,000 और बता दू 10,000,000 कैसे लिखते हैं ये ऐसे लिखते हैं 10,000,000 6 डिजिट होनी चाहिए कुछ बच्चे 5 लिख रहे हैं चलो कोई बात नहीं अब मुझे बताओ एक वेक्ती ने जो एक्स्ट्रा पैसा दिया अगर मुझे एडवांस में पैसे मिल जाते हैं एक्स्ट्रा तो वो क्या मेरे लिए इंकम होता है मैं आप सबसे फीस ले लूँ और फिर मैं बोलू कि एडवांस में और मैं बोलू कि मेरी ये इंकम है कल से मता ना पढ़ाऊंगा नहीं मैंने इंकम कमा लिया तो क्या ऐसा चलेगा जवाब नहीं सर मेरे पैसे वापस दो आप नहीं पढ़ाऊगे तो यही होगा ना तो एक वेक्तिने एक्स्ट्रा पैसे दिये 10,000 वो कौन से साल के लिए हैं अगले साल के लिए हैं तो बताईए यह मेरा इंकम होगा या फिर कुछ और होगा जवाब दीजिए इंकम होगा या फिर कुछ और होगा फटा फट जवाब दीजिए जवाब दीजिए इंकम होगा या कुछ और होगा हरिंदर ने बोला सर लाइबलिटी होगा कि और बताइए कि हरिंदर ने बता दिया जवाव लाइबिलिटी होगा दॉली ने सर करेंट येर का इंकम ही होगा ओके अजय बोलता है लाइबिलिटी होगा अब देखो मुझे जो पैसे एक्स्ट्रा मिले वो एक्स्ट्रा मैं अगर इस साल अपनी फैक्ट्री बंद कर देता हूं एंड में तो क्या जिसने एक्स्ट्रा पैसे दिये उसे देने पड़ेंगे नि देने पड़ेंगे जो बिजनस बंद कर दिया तो आप हमेशा याद रखिएगा कि इंकम अगर हम हाँ या ना में जबाब दीजिए इंकम एडवांस हमारे लिए लाइबिलिटी होगा हाँ हाँ ओके ठीक है दन चलिए हाला कि यूटुब पे भी लाइब हो चुकी है क्लास वेटिंग फूर सिक्षा था एक सेकिंट क्या हो जाता है चलिए अब एक और कोशन पूछो जवाब देंगे चलिए मैं पूछता हूँ अब 10 लाइक में बच्चे परिसान हो गए थे तो इसलिए मैं छोटा से कोशन पूछता हूँ और इसी खेल खेल में हम इसको समझेंगे भी एक बड़ा ही आसान सा आप सब मेरे टूशन को अच्छा बना मतलब कि बड़े स्टेज पे ले जाओगे और बहुत पैसा देने वाले हो माल लेते हैं कि हजार स्टूडेंट अब चाहते हैं मेरे टूशन को अच्छा बनाना भलाई का काम करना तो हजार स्टूडेंट और सबसे बोला भाई बहुत ज़्यादा हो गए, आप सभी मुझे 100-100 रुपे दें, 100-100 रुपे दें, हर साल का, और ये मैं आपसे 31-3, सबसे घटिया साल कौन सा, 2020, 31-3, 2020 में मैं आपसे पैसे मांग रहा हूँ, कि पैसे दें, फटा-फट से मुझे पैसे दें, आपसे मैंने पैसे मांगे हैं, ओके, पैसे मांग रहे हो, ठीक है, आप मुझे बताओ, टोटल पेमिंट कितना दोगे, टोटल पेमिंट कितना दोगे, जल्दी बताओ, फटा-फ टोटल पेमेंट बताईए बताईए जल्दे जल्दी एक लाख तीन हजार डॉली ने तो बिलकुल सही जवाब एक लाख तीन हजार यद तीन सो हरिंदर ने एक लाख तीन सो डॉली ने एक लाख तीन हजार ठी थाउजन और भाई बताएं बच्चे एक लाख तीन सो ईशा कभी एक लाख तीन सो correct जवाब is 1,300,000 अब मुझे एक बात और बता दीजिया एक लाग तीन सो तो मिल राइक सिंपल सी बात बताना मुझे के इसमें इस साल की कितनी इंकम है और कितनी इंकम आने वाले साल के लिए है इस साल की कितनी इंकम है और आने वाले साल के लिए कितनी इंकम है फटा फट ब इस साल की कितने इंकम और आने वाले साल के लिए कितने इंकम है जल्दी जवाब दीजिए आप करेंट येर एक लाख नेक्स्ट येर तीन सो इशा का जवाब आया और कोई बच्चा आप जब जबाब नहीं देते हो ना तो इंटरनेट स्लो हो जाता है डॉली सौरी सर गलत हो गया एक लाख तीन सो ही होगा करेंट जवाब एक लाख इस साल दो सो दूसरे साल एक सो तीसरे साल ओके हरिंदर ने तो पूरा ही एक्स्प्लेइन कर दिया ठीक है अब तीन सो रुपे अल्टीमेटली अगले साल का है तो मुझे यहां बताईए कि इनकम कितना है और लाइबलिटी कितना है सिम्पल सा जवाब दीजे इनकम कितने का है और लाइबलिटी कितने का है जल्दी बताईए इंकम कितने का है और लाइबिलिटी कितने का है कोई बता सकता है इंकम कितने है आपने बोल दिया सर तीन सु अगले साल की है ये और एक लाख इस साल की आप बताईए इंकम कितनी है और लाइबिलिटी कितनी है इंकम वन लेक का है और तीन लाख रुपे का लाइबिलिटी ईशा का भी जवाब आ गया इंकम एक लाख तीन लाख रुपे का लाइबिलिटी डॉली का भी जवाब आ गया इंकम एक लाख लाइबिलिटी तीन सो रुपे का तीन लाग क्या रहा था गलती से तीन सो रुपे का और बच्चे क्या कर रहे हैं ये रभी शंकर अक्षे आपका कोई जवाब नहीं आ रहा चलिए अब एक और ट्विस्ट यहां तक याद रखिएगा इंकम एक लाग तीन सो नेक्स्ट इयर का इसी में से इसी में से अभी तो सारी बात बताई नहीं मैंने एक वेक्ति ऐसा है जिसने की पैसे दिये ही नहीं नौट गीवन बोलता है सर इस बार मजबूरी है मैं पैसे नहीं दूँगा तो आप मुझे बताईए टोटल कितना मिला टोटल बताईए जल्दी जल्दी टोटल कितना मिला टोटल बताईए कितना मिला इसी में से एक वेक्ति ने बोला मैं नहीं दे सकता पहले तो दो वेक्ति की जान का रही दी अब एक की दी कि ये बोल रहा है कि मैं नहीं दे सकता अब बताईए टोटल पैसा कितना मिला है इशा का जवाब एक लाग दो सो और एक लाग दो सो अब मुझे बताईए इस साल की इनकम कितनी है और अगले साल की इनकम कितनी है कुश्चन यहां पे आता है इस साल की इनकम और अगले साल की इनकम बताईए इस साल की इनकम और अगले साल की इनकम बताईए फटा फट से बताईए जल्दी जल्दी इंकम एक लाख तीन लाख 99,900, next का 300 अब लगे हाथ आप एक और जवाब दे दीजिए हम जो अकाउंटिंग करते हैं वो एक्रूवल बेसिस करते हैं या फिर कैस बेसिस करते हैं एक्रूवल बेसिस का मतलब होता है उधार हो नगद हो एंट्री तो करेंगे कैस बेसिस का मतलब हो सिर्फ नगद वाले की एंट्री करेंगे उधार वाले की नहीं करेंगे तो आप बताईए कौन सा होगा एक्रुल बेसिस हरेंदर वेरी गुड तो अब मैं यहाँ पर बता देता हूँ देखो इस साल रिसीव जो होगा ना रिसीव जो होगा वो तो जवाब बिलकुल ठीक है इतना ही रिसीव होगा बाकी का जो रिसीव नहीं होगा वो तो आज नहीं तो कल मिलेगा तो Receivable कितना है 100 रुपए इस साल के लिए Receive Total मैं ऐसे देखता हूँ Total Receive आपने बताया Sir 1,300,000 रुपए तो कैसे लिखेंगे 1,000,000 1,300,000 रुपए 1,300,000 रुपए ठीक है इसमें से 300 तो अगले साल का है तो मैं घटा देता हूँ भाई इसमें से तो 300 अगले साल का है घटा दिया तो इस साल कितना मिला मैं सही लिख रहा हूँ या गलत लिख रहा हूँ 1,200,000 मिला था एक ने तो दिया नहीं था न तो 300 तो income कितना मिला हमाई ये मिला अब एक वेक्ति ने दिया हो नहीं दिया हो आप P&L को याद करिए P&L के अंदर हम क्या करते थे add कर देते थे चाहे पैसा मिला हो चाहे ना मिला हो हम क्या करते थे इसको add कर देते थे P&L में 100 रुपे outstanding के नाम से तो इस साल की income या खर्चे की हम बात करें तो कितनी आ जाएगी एक लाग जो आप next year के लिए दे रहे हो ना पैसे ये 200 रुपे 300 रुपे आपने बताया था next year के लिए कहा लिखा मैंने 1,300 जो ये 1,300 रुपे लिए है ये होगा हमारे लिए liability आपने बताया और 1,500 रुपे होगा आपके लिए income लेकिन जो पैसा आपको नहीं मिलता future में मिल जाएगा वो आपके लिए क्या होगा सरीता ने भी जवाब दिये a cruel basis जो पैसा नहीं मिला future में मिल जाएगा वो क्या होगा बता ये रजचत का भी एक्रूल बेसिस हागे जवाब जो पैसा नहीं जो पैसा हमें नहीं मिला वो फ्यूचर में मिल जाएगा वो क्या है मेरे लिए आउटस्टेंडिंग इंकम डॉली का और बताईए आउटस्टेंडिंग आउटस्टेंडिंग भाई आउटस्टेंडिंग एक्सपेंस या इंकम मेरे लिए क्या है आउटस्टेंडिंग अब दूसरा कोशन भी सुन लिजिए आप एसेट से लाइबलिटी ये भी बता दिजिए लगे हाथ assets है liability Dolly का जवाब assets और YouTube पे जो बच्चे हैं हरिंदर का जवाब assets अभी किसका सही किसका गलत अभी नहीं बता रहा है अक्षय बताईए assets या liability और किसने बताया था मुझे रवी संकर बताईए assets या liability ओहो अक्षय कह रहे है liability देखो हमें पैसा मिलना था लेकिन नहीं मिला अगले साल ले लेंगे तो करजा थोड़ी है assets हुआ न यह तो assets है यह assets है हमेंसा याद रखिएगा इसका मतलब अगर मैं इसका format थोड़ा सा drive करूँ कैसे मान लेते हैं हमें जो भी सब्सक्रिप्शन मिला हो जैसे आपने बोला था एक लाग तीन हजार तो यहां लिखते हैं हम total receive जो भी सब्सक्रिप्शन मिला इसके अंदर अगर आई इस साल का नहीं मिला तो add करिए यानि outstanding यानि closing closing outstanding अगर आपको अगले साल के लिए मिल गया था तो आपने income में से minus कर दिया था तो minus करिए closing advance और अगर आपको मिलता है पिछले साल मैं भी लिख रहा हूँ इसको explain नहीं कर रहा है अगर मिलता है हमें पिछले साल इस साल के लिए पिछले साल ही मिलता है इस साल के लिए तो उसको बोलते हैं opening opening advance और opening advance plus होगा minus करेंगे क्या opening opening outstanding अभी मुझे जवाब दिजीएगा फटा फट से clear करता हूँ मैं बहुत छोटा सा example लेता हूँ मेरे पास 100 वेक्ति ऐसे हैं जो कि मुझे support करना चाहते हैं हर कोई 10 रुपे देगा clear अब मुझे क्या हुआ एक वेक्ति ने मुझे दो दो साल का दे दिया दो साल का पैसा दिया मुझे एक वेक्ति ने दो साल का तो मुझे बताइए total receive क्या है total receive बताइए एक वेक्ति ने दो साल का पैसा दिया जल्दी जल्दी बताना रज़त ने भी दे दिया जवाब assets 1100 रुपे बिल्कुल correct जवाब हमें 1100 रुपे मिल गया अब मुझे ये जवाब दीजिए income कितना है इस बार का और अगली बार का income क्या है इस बार का income क्या है और अगली बार का income क्या है इस बार का income क्या है अगली बार का income क्या है जवाब नहीं दे रहे बच्चे डॉली, हजार रुपे अभी का और सो रुपे नेक्स का बिल्कुल सही जवाब तो हजार रुपे अभी का है, सो रुपे नेक्स का है अब मुझे बताईए एक वेक्ति यहाँ पर ऐसा है जिसने मुझे पैसा नहीं दिया एक वेक्ति ऐसा है जिसने मुझे पैसा नहीं दिया एक वेक्ति ने नहीं दिया पैसा अब बताईए टोटल कितना रिसीव होगा अब बताईए टोटल कितना रिसीव होगा दस हजार एक हजार बिल्कुल करेक्ट जबाब अब एक हजार रिसीव होगा अब इस एक हजार में बताईए अगले साल की इंकम कितनी और इस साल की कितनी है अजे कुमार 100 रुपे नेक्स्ट बिल्कुल करेक्ट इस एक हजार में बताईए यह सारा इसी साल का या इसमें कुछ नेक्स्ट इयर का भी जुड़ा हुआ है आपने जुड़ निकाला 900 इस साल और 100 रुपे नेक्स्ट इयर ओके बिल्कुल करेक्ट जबाब 900 इस साल और 100 रुपे नेक्स्ट इयर ठीक है चलिए तो यानि अगर मुझे इंकम दिखानी हो देखो नेक्स्ट इयर की इंकम को घटा दो यहां से बचा कितना 900 इस साल का 100 रुपे लेना बाकी है तो उसको प्लस कर दो तो इंकम अल्टिमेटली हजार हो गया नेक्स्ट इयर का जो होता है वो होता है क्लोजिंग और इस साल का भी होता है क्लोजिंग तो क्लोजिंग क्या है यह आउट्सेंडिंग और नेक्स्ट इयर का क्या है एडवांस तो क्लोजिंग एडवांस आउट्सेंडिंग क्या होता है इसमें एड और एडवांस क्या होता है माइनस तो वही चीज करा है मैंने क्लोजिंग एड और एडव अमाउंट यह है हमारा सब्सक्रिप्शन बाकी के दो पॉइंट हमने अभी नहीं समझे अब ओपनिंग एडवांस क्या होता है हमारा जो स्टार्टिंग में रिसीव किया हो अगर कोई वैक्ती मुझे पिछले साल माल लेते हैं एक साल यह है और एक साल यह है इस साल किसी वैक नेक्स्ट येर के लिए तो इस साल मुझे 900 मिला है और 100 पर पिछली बार मुझे एडवांस मिले थे तो इस साल हमारा हजार का ही होगा ना इनकम तो तो इसलिए यहाँ पे ओपनिंग एडवांस को एड़ करते हैं और क्लोजिंग ओपनिंग आउट सेंडिंग को माइनस इस स्क्रिप्शन का ये टॉपिक पूरा अच्छे से मैं दुबारा करूंगा खतम करूंगा तब तक के लिए गुड़नाइट क्यूंकि नेक्स क्लास का भी मेसेज आ रहा है मेरे पास तो अगली क्लास साड़े आठ से साड़े दस अगली क्लास कब है कल ही है ज्यादा दूर न क्लास लोगा मैं आपके जिसके अंदर पूरा NPO कवर कर लेंगे ठीक है बच्छो गुड़नाइट और मैंने जो पिछली क्लास कट हो गई थी वो डाल दिया है अप्लिकेशन के अंदर वहां से वाच कर सकते हैं जिसको नहीं मिले वो चैट वक्स में कमेंट में लिख देना मैं भेज दूँगा ठीक है ओके टेक केर गुड़नाइट बच्छो का मैसेज भी आ रहा है तो सिंपल का फॉर्मेट लिख दिया हम एक डेटा की मदद से समझते है हमें जो अकाउंटिंग करनी है बेसिकली यहां से लेके यहां तक के लिए करनी है माल लेते हैं यह 2010 है 2010 एक दो तीन और यह है 2011 और यह है 2012 तीन साल है जो मैं अकाउंटिंग करूंगा वो अकाउंटिंग मैं इस साल के लिए करना चाहता हूं इस साल के लिए ठीक है और मैं किस चीज की अकाउंटिंग करना चाहता हूं चंदे की अकाउंटिंग यानि सब्सक्रिप्शन की अकाउंटिंग और subscription कि accounting में हमें यह समझना है कि कितना पैसा हमारा इस बार का है कितना पैसा अगली बार का है सारी चीज़ें हमें समझनी है opening advance नहीं आयेगा opening advance नहीं आयेगा last में ओके ठीक है ये ठोड़ा mistake हो गया यहां पर opening advance closing advance हो गया और यहां पर लिखेंगे हां opening outstanding एक बच्चे का जवाब आया है वो बिस्टेक है उसको तो हम समझेंगे भी अभी आप यहां पर फोकस रखिएगा ध्यान हमें जो निकालना है इस साल का कितना इंकम है इस साल का इंकम निकालना है और मेरा इंकम का जो सोर्स होता है सब्सक्रिप्शन माल लेते हैं मेरे पास दस या बहुत छोटा सा एक्जामपल हम लेते हैं पांच पांच वेक्ति है ठीक है एक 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 दो तीन चार पांच हर कोई मुझे हजार हजार रुपे सब्सक्रिप्शन देता है 2010 में हुआ क्या 2010 में मुझे सबने पैसे दिये इसने मुझे पैसा नहीं दिया इसने मुझे पैसा नहीं दिया तो बताइए 2010 में आपके पास कितने पैसे हैंगे अगर हर कोई मुझे हजार रुपे देता पैसा तो 2010 में वैसे आने चाहिए था हमारे पास 1000 ये देता, 1000 ये 2000, 1000 ये 3000, 4000, 5000 जिसमें से एक वेक्ति ने नहीं दिया तो मेरे पास जो पैसे आएं, टोटल वो 4000 आएं लेकिन मैं एक बात और कहा रहा हूँ, इस वेक्ति ने मुझे एडवांस भी दिया मेरा कंसर है कि इस वेक्ति ने जो एडवांस दिया, वो कहां के लिए दिया वो एडवांस 2010 में अगर देता है, तो बट ओविस है कि जब कभी कोई 2010 के लिए डवांस देगा तो वो देगा हमारा next year के लिए जब 2010 के लिए देगा तो वो advance पता है किस के लिए दे रहा होगा इस साल के लिए अब बताईए मेरे पास total कितना पैसा आया होगा तो जबाब होगा sir इसने 1000 दिये, इसने 1000 दिये 2000 इसने तो दिये नहीं लेकिन इस 5000 में 1000 advance का है तो उसको हटाईए और 1000 नहीं मिला उसको जोड़िए ये तो बात, मुद्दे की बात है अब मेरा कहना ये है अब मैं इस साल के main data हम इस साल का prepare करेंगे जिसने नहीं दिया जिसने नहीं दिया क्या वो मुझे अगले साल देने वाला है या नहीं है तो जवाब होगा सर next year में देगा देगा next year में देगा और जिसने advance मुझे इसी साल दे दिया है क्या वो next year देगा जवाब होगा नहीं होगा मैंने दो question पूछा आप मुझे जवाब देजिएगा जिसने मुझे इस साल नहीं दिया तो जब कोई हमें पैसे नहीं देता हमारी इंकम को नहीं देता तो हाला कि एक रूड इंकम कहते हैं बट यहाँ पर सब्सक्रिप्शन के केस में मैं इसको कहूँगा आउटस्रेंडिंग इंकम है मेरा यह है आउटस्रेंडिंग इंकम और जिसने एक्स्ट्रा दिया उसको एडवांस में बोलूँआ चलिए ठीक है सर यहाँ पर भी पांच वेक्ति बना लेते हैं दो, तीन, चार, पांच इस साल की अकाउंटिंग करनी है ठीक है हमें इस साल की अकाउंटिंग करनी है इस साल हुआ क्या एक इस वेक्ति ने पैसे हमें नहीं दिये ठीक है इस वेक्ति ने हमें एडवांस दे दिया एडवांस दे दिया ठीक है इस वेक्ति ने मुझे एडवांस दे दिया आप बताईए इस साल मैंने टोटल पैसे कितने रिसीव किये होंगे कोई बच्चा बता सकता है टोटल पैसे कितने रिसीव किये होंगे बताईए फटाफट टोटल पैसे कितने रिसीव किये होगा इस साल पैसे कितने रिसीव किये होंगे यह जानना चाहता हूँ तो ध्यान से सोच के बताना आप चल्दी यल्दी बताईए जितने बच्चे यूटूब पे हैं वो भी बताएं और जितने बच्चे हमारे एप्लिकेशन पे जुड़े हुए हैं वो भी बताएं टोटल पैसे कितने रिसीब किये होंगे मुझे यहाँ थोड़ा सा इसमें करेक कर लेते हैं बताईए जल्दी जल्दी यूटूब वाले बच्चे बिल्कुल सान थे पांच हजार धर्मिंदर का जवाब आया पांच हजार और दिप्ती का जवाब पांच हजार डोली का जवाब पांच हजार और भी बताईए जिसको पता है बस बाकी बच्चों को नहीं पता चलिए हम इस पर डिसकस करते हैं मुझे थोड़े से आपके कमेंट देखने में दिक्कत हो रही थी अब ठीक है पांच हजार और किसी का कोई जवाब है तो बता दो यूटूब पे जो बच्चे हैं वो भी बता दे हैं यह वहाँ पर भी पांच हजार बोल रहे हैं चलिए करेक्ट अब देखते हैं एक बार पांच हजार है या कितने आएंगे उसके उपर हम चर्चा कर लेते हैं ठीक है मैं 2010 से हसाब किताब बनाना चालू करूँगा और 11 तक जाओंगा टोटल पैसा कितना रिसीव किया है मैं उसकी बात कर रहा हूं कितनी इंकम है इस भार की उसकी बात नहीं कर रहा दोनों अलग अलग चीज़े है टोटल पैसा रिसीव हो जाना इंकम ही है ये गरिंटी नहीं होता तो देखो पैसा कितना आया होगा एक इसने दिया एक हजार इसने दिया दो हजार इसने दिया तीन हजार इसने तो दिया ही नहीं हटा दो इसने दिया एक चार हजार और एक एडवांस तो टोटल हो गए 5000 और पीछे का जिसने नहीं दिया था वो भी तो दोड़ता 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 इस साल पहुँच गया होगा और इसने बोला होगा सर वो पिछली बार नहीं दिये थे मैंने तो इसमें से एक वेक्ति ऐसा था कौन सा था इसने नंबर को होगा 1023 का था इस वेक्ति नैचर बताओ कि ऐसे था इससे क्यामें एक हजार ही लूँगा यदि हजार मांगहा법 जल्दी बताओ अब जो तीसरे नंबर का वैक्ति है ये वाला इससे मैं 1100 मांग हुँए है नंबर भी डाल देता हूं इसलिए तो मैंने लिखा एक, दो, तीन, चार, पांच, तीसरे नंबर से वेक्ति ने पिछली बार भी नहीं दिये, तो अब जो तीसरे नंबर का वेक्ति है वो एक हजार देगा या दो हजार देगा, मुझे जवाब चाहिए, तीसरे नंबर वाला वेक्ति एक हजार देगा, दो हजार डॉली का जवाब आया सर ये दो हजार रुपे देगा और होना भी चाहिए, हजार पिछले और हजार ये अब बताईए, अब पैसे कितने आए, किसी का जवाब अभी भी पांच हजार है या बदल जाएगा, बताईए, अभी ने का जवाब भी दो हजार है, अब बताईए, इस साल का इंकम, किसी अभी भी पांच हजार बोलेंगे या आपका बदलने वाला है, देखिए, अब जवाब आ गया छे हजार रुपए, और बताईए, कोई, छे हजार अभी ने का जवाब, बिल्कुल सही, नितीस अभी भी पांच हजार कह रहा है, दिप्ती ने भी छे हजार, अब मैं गिन लेता हूँ, देखो, एक हजार ये देगा, एक हजार ये देगा, टोटल कितने होगे, दो, ये तो दो देगा न, तो दो और दो कितने होगे, चार, इसने भी दो दिये होंगे, एक एडवांस एक ही है, तो छे, तो टोटल पैसा आएगा, छे हजार, टोटल पैसा आएगा, छे हजार, समझे, तो जो total पैसा होता है क्या वो ही इस साल का income होता है या नहीं होता ये guarantee नहीं है तो मैं बात कर रहा हूँ total receive तो total receive आपको होके और examiner ऐसे ही देगा total receive का पैसा देगा इसी तरीके से लेकिन जब आपको total पैसा जब receive में देगा तो उस time पे पता ही क्या आपको उसमें कुछ adjustment करके इस साल का income बनाना पड़ेगा अब adjustment कैसे करें अब देखो मुझे इसको इस साल का income बनाना है हला कि हमें पता ही कि इस साल की income 5000 लेकिन हमें right तरीके से बनाना है इसमें से ये तो बिल्कुल सही है ठीक ठाक इसका कुछ नहीं होगा ये भी ठीक है ठीक ठाक कुछ नहीं होगा अब मैं ये है total receive total receive ये है total receive अब जो मैं निकालने की कोशिस कर रहा हूँ वो निकालने की कोशिस कर रहा हूँ total income total income total income कैसे निकाल लोगे आप मैं बताता हूँ कैसे निकालूँगा ये डिफाल्टर तो है यह नहीं पहले नमबर वाला कोई दिक्कत नहीं है दूसरे याल है कोई तीसरे वाले ने 2000 दिया तो 1000 तो पुराने वाला दिया 1000 इस वाला दिया यानि पिछले साल को हम क्या बोलते हैं opening पिछले साल को हम क्या बोलते हैं opening और इस साल का क्या बोलते हैं current year या इसको closing बोलेंगे और इसको भी closing बोलेंगे इस बात का ध्यान रखिएगा तो इस वैक्ती ने नमबर तीन ने मुझे 2000 भले दिये लेकिन इस साल के लिए 1000 और एक साल पिछले के लिए 1000 तो मुझे यहां पे दो तरीकी के पैसे मिले इस साल के लिए भी और पिछले साल वाला भी तो पिछले साल वाला opening है और बाकी को क्या कहते हैं outstanding तो opening outstanding जो मिला है जो मुझे इस साल में opening outstanding मिला है क्या वो income इस साल की है या पिछले साल की ही थी क्या इस साल की income है या पिछले साल की जवाब दीजिए अब जल्दी जल्दी जवाब दीजिए मैंने कहा इस साल में मुझे इसके हजार रुपे मिले है इस साल के तो मिले है ठीक है भाई लेकिर पुराने भी एक हजार रुपे दियें तो जो मैं यहां पर रिसीव कर रहा हूँ पुराने वाले पैसे वो income इस साल की मानी जाएगी या पुराने साल की मानी जाएगी लास्ट येर धर्मेंदर का लास्ट येर डॉली का भी यहां प्रिया ने यहार रुपे आंसर दिया है तो सिंपल सा जवाब है सर पुराने साल की तो हमें तो इस साल की income निकालना है ना टोटल इंकम कब की टोटल इंकम इस साल की इस साल की इस साल की टोटल इंकम ठीक है ना जब इस साल की total income निकालने की आप बात कर रहे हो तो इस साल की income कैसे निकाला जाएगा भाई हटा दीजिए ना पिछले साल वाला income बन जाएगा इस साल का तो पिछले साल को क्या बोलते हैं opening और पिछले साल का बाकी अब मिला है तो क्या होगा outstanding opening outstanding कितना मिला है कितना मिला है अब कितना बचा हमारा 5000 यानि तीन लोगों का हिसाब किताब डन डन है तीन लोगों का हिसाब किताब बिल्कुल डन है नितीश last year because add in the previous year ओके ठीक है नितीश तो तीन साल का प्रिया ने भी last year का जवाब दे दिया है अब हम बात करते हैं पहले तीन को मैं तीन लोगों को तो पहले खतम ही करूँ भाई तेरा हिसाब खतम तेरा हिसाब खतम तेरा हिसाब खतम और तेरा हिसाब खतम यहां से भी खतम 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 चौत्थे पर आते हैं चौत्था पिछला तो कुछ नहीं कर रहा था लेकिन इस बार चौथे वेक्ति ने मुझे एक्स्ट्रा पैसे दिये है और चौथे वेक्ति ने मुझे एक्स्ट्रा पैसे पता है कब के लिए दिये है वो दिये इस साल के लिए तो ये बोलता है चौथा वेक्ति देख भाई चौथा वेक्ति बोलता है देख भाई मैं तुझे पैसे दे रहा हूँ, इस साल का भी दे रहा हूँ, और अगले साल का भी दे रहा हूँ, मैंने बोला हाँ, इस साल का भी दे रहा है, और अगले साल का भी दे रहा है, तो इसका मतलब इस साल की इंकम कितनी होगी, इसने भले ही मुझे 2000 दिये, क्या 2000 इसी साल की इं हजार इस साल की जवाब दीजिए फटा-फट जवाब दीजिए एक हजार करंट येर एक हजार नेक्स्ट येर धर्मिंदर का जवाब आ गया है डॉली का भी जवाब आ गया है अलग अलग होगी अभीने बट कभी वन थाउजन फोर करंट येर एंड वन थाउजन फोर नेक्स्ट येर वेरी वेरी गुड हरिंदर का भी सबको जवाब आ गया है जब आपको इतनी छोटी सी बात समझ में आ चुकी है कि सर इसने दो हजार भले दियें लेकिन एक हजार तो इस साल का इंकम ही नहीं है तो बताओ इस छे हजार में मैंने तो इसके दो हजार गिने थे ना कैसे गिने थे 6,000 में, 1,000, 2,000, 3,000, और 2,500, और एक पुराना मिला 6, तो पूरे जोड़े थे, तो इसको हटाओ भाई, और इस साल में जब एडवांस दे, अगले साल के लिए तो उसको क्या बोलते हैं, क्लोजिंग, और एडवांस, तो इसमें से अगर मैं हजार माइनस कर तो बचा कितना? 4,000, यहां तक बताईए, सहमत है इससे या नहीं? मुझे टोटल पैसा 6 मिला था, जिसमें पुराने पैसे मिलेते हजार, तो भाई, वो पुराने साल का इंकम था हटा दिया, और इसमें 1,000 रुपे मुझे अगले साल के लिए भी मिला, तो उसे भी क्या आना चीए, तो कितना इंकम आगे हमारा? 4,000, यहां तक क्लियर है? तो इसका मतलब मैंने चौत्थे का भी हिसाब किताब निप्टा दिया है, अब आते हैं पांचवे पे, उधर भी पांचवा, इधर भी पांचवा, यहां करंटीर में फेल हो गया पांचवा, ठीक है, पा पैसे तो 2010 में दिये हैं, लेकिन वो इंकम कब की होनी चाहिए? इसने 2010 में एडवांस दिया है, पैसे तो 2010 में दिये हैं, लेकिन इंकम कब की होनी चाहिए? बताईए फटा-फट, नितीश ने जवाब भी दे दिया, सर, यह करंटीर का होना चाहिए? दिप्ती ने पता नहीं 11 लिख दिया अच्छा साथ कुछ लिख रही थी डॉली ने 11,000 11,000 क्यों लिख रहे हो आप अच्छा 2011 ठीक है ठीक है समझ गया 2011 की होनी चाहिए यानि इस वेक्ती ने यहाँ पैसे दिये 2011 तो आप बताईए जो एडवांस वाला पैसा था ध्यान से सोचिएगा जो एडवांस वाला पैसा था क्या इस 6,000 में जुड़ा हुआ था जवाब होगा सर इस एडवांस को तो कुछ किया ही नहीं था तो इसमें जुड़ा हुआ भी नहीं था तो ये income अगर इस साल की है तो इस साल की income है तो हमें क्या करना चाहिए हमें इसे add करना चाहिए add advance advance income कौन सा advance है जी कौन सा पिछले साल का advance है तो उसे बोलेंगे opening advance कितने रुपे का जी 1000 रुपे का 1000 का कहानी चल रहा है तो अब मैं इधर लिख देता हूँ दिखने रहोगा इतने नीचे तो इधर आ जाएगा हमारा 5000 रुपे यहां तक देखिए कोई दिक्कत और कोई परिशानी कोई दिक्कत कोई परिशानी यहां तक बताईए यहां तक बताईए नो अब बात करते हैं इस वक्ति के चौथे वे पांचवे वक्ति की बात कर देए एक इस वक्ति की बात करते हैं इसने मुझे पैसे नहीं दिये इसके मतलब यह पैसे कब देने वाला है यह पैसा देने वाला है हमें नेक्स्ट येर की होगी 2011 की क्या इसने पैसे नहीं दिये यहां मैंने जोड़ा था जवाब है नहीं तो 1000 रुपे हम यहां भी जोड़ देंगे और जो 1000 जोड़ेंगे ना इस साल को बोलते हैं closing और यह होगा outstanding चलिए अब यहां देखते हैं format में अगर हमें total receive पता होगा तो हम क्या करते हैं current outstanding closing closing हमारा जो होगा CS मैं closing लिखता हूं outstanding यानि इस साल का बकाया जो कि यह है जोड़ जाना चाहिए यहां भी जोड़ दिया opening advance भी जोड़ना चाहिए तो यानि पिछली बार का कोई advance इस साल के लिए दिया है जो कि opening advance अगे इस ने कर दियाद ने क्या कर दिया माइन सोज कर दिया ओपनिंग outstanding हमारा माइनस होजाना चाहिए तो मैंने को मैंने इसमझा दिया है और हम चलते हैं आगे सकूरें के लिए और ले जाएंगे नहीं तक बताएए कोई यहां तक कुई डाउट, नो, सब को नो, एक बार और, रिपीट करना, अक्षय का है, एक बार और, रिपीट करना, नो, मैंने सिंपल बताया, कि आपका अगर टोटल रिसीव देता है, तो इसमें कुछ ऐसी चीजें हैं, जो कि पिछले साल की इंकम को जोड़ कर दिया जाता है, जैसे मैंने एक्जामपल के रूप में यहाँ छे हजार बताया था, तो भाई, इसमें पिछले साल की अगर कोई इंकम जूड़ी है, तो माइनस करिए, तो देखिए, ओपनिंग आउटस्टेंडिंग पिछले साल का इसमें जूड़ जाता है, माइनस करिए, और इसमें अगर इस साल की इंकम नहीं जूड़ी, तो इस साल की इंकम कौन सी है, जो कि नहीं जूड़ी, एक तो पिछले साल क का Outstanding और इस साल का Advance इस साल का Income है इस साल का Closing का Outstanding और पिछले साल का Advance इसी साल का Income है तो जोड दिया जाएगा Minus कर दिया जाएगा Closing Advance इसको मैं बार बार जोड़ा जाएगा घताया जाएगा भोलके मैं Confuse नहीं करना चाहता तो यह Simple सा एक Concept था कि इसलिए होता है बाकि फाइनली आप सभी इसको एक बार को देख लेते हो कि क्या एड होना चाहिए क्या लैस होना चाहिए लेकिन सिर्फ एड और लैस से आपका जवाब नहीं मिलेगा मैं एक और कोश्चन यहां मिटा के करने वाला हूं और फिर उसमें जवाब दीजिएगा ओके यहां से मिटा देते हैं इसको अब मुझे सिंपल सिंपल जवाब देना मैंने कहा यहां पे हम बनाते हैं पहले वाला ही एक दो तीन चार पाँच करन्टियर में भी एक दो तीन चार पाँच पाँच वेक्ती अब मैं आपको बताता जाओंगा आप मुझे जवाब दीजिएगा इसने पैसे नहीं दिये पिछले बार जो बोलता है मैं अगली बार दूँआ इसने एडवांस दे दिये और इडवांस दिये होंगे अगली बार के लिए इसमें सभी बहुत अच्छे हैं सबने पैसे दिये लेकिन इसमें इसने पैसे नहीं दिये ठीक है और जो ये वेक्ती है ये ये तीसरे चौथे नमबर वाला इसने पिछली बार का मातर पांसो रुपे दिया है पिछली बार का मुझे पांसो रुपे ही दिया है पिछली बार का मुझे सिर्फ पांसो दिया है इस बार के तो पूरे दिये है लेकिन पिछली बार के पांसो द आप मुझे बताईे data total receive कितना होगा total receive कितना होगा यह आपके सामने data है यहाँ पे इसने advance दिया इसने पिछली बार के 500 रुपे दिये तो total receive कितना होगा बताये फटाफट total receive क्या होगा अभी ने का जवाब 45 डॉली का जवाब 55 मैं टोटल रिसीव की बात कर रहा हूं आप जवाब ध्यान से थे चलिए एक बर मैं बता जेता हूं देखो इसने तो दिये नहीं हटा दो इसने दो दिये यानी इसने 2000 दिये मैं इसके नीचे लिख भी देता हूं इसने दिये 2000 प्लस ये तो सीधा साधा इसने दिये 1000 इसने इस बार के तो दिये फेलियर थोड़ी ना इस बार के तो दिये और पिछली बार के 500 दिये तो इसने दिये 1500 और ये सीधा साधा इसने दिये 1000 तो टोटल पैसा कितन था पच्पंसो रुपए टोटल पैसा कितना रिसीव हुआ है किसी को डाउट है तो बताईए पिरिया ने 4500 जवाब दिया है टोटल पैसा मैंने ये 500 पता है क्या बोला था इसने पिछली बार के पिछली बार का इससे लेना था नंबर तीन देखो एक दो तीन तीसरे नंबर वाला पिछली बार दे ही नहीं रहा था तो इस सल देता ना तो गलत कर दिया क्या नहीं चौथे नंबर वाला है सही है तो एक दो तीन चार चौथे नंबर वाला बोलता है मैं पिछली बार का 500 देता हूं पिछला मैं 500 रुपे दे रहा हूं तो इस बार के तो सारे ही दे र रहा है लास्ट वाले ने एडवांस दे दिया था मैं टोटल रिसीव की बात कर रहा हूं एडवांस दे दिया था एगरी मैं बोल रहा हूं टोटल रिसीव टोटल रिसीव एक बच्चे ने बोला एडवांस दे दिया था चेक कर लेते हैं टोटल रिसीव ओके हां बिलकुल सह जवाब पच्छ पंसो नहीं होगा बिल्कुल ठीक अब मैं दुबारा कैलकुलेट करता हूं इसने नहीं दिया छोड़ दो इसने दिया बिल्कुल 2000 प्लस इसने नंबर तीन नंबर तीन बिल्कुल सीधा व्यक्ति 1000 नंबर चार नंबर चार वालोंने 1500 नंबर पांच नंबर पांच वाला क्यों देगा नंबर पांच वाला तो देगा ही नहीं साहिद लास्ट वाले जो टॉपिक करवाय था उसमें मैंने ले लिया था वो mistake by mistake वहाँ पे भी 1000 कम हो जाएगा तो लास्ट वाला तो देगा ही नहीं अब मुझे बता सकता है क्यों नहीं देगा क्योंकि लास्ट वाले ने तो पहले ही दे दिये थे तो जवाब जिसने भी 4500 दिया था correct answer था 4500 था अभी जिसने 500 दिया था मैंने सही बोला था एक पर व सही जवाब है भगवान अजे तो बोल रहा है 10500 रुपए पता नहीं कौन सी कैलकुलेशन है अजे कह रहा है 10500 प्रियंका ने जवाब दिया 4500 correct डॉली आपको समझ में आ गया ठीक है समझ गई डॉली अब टोटल रिसीव 4500 है अब मैं इसमें से पिछले साल का मेरी बात ध्यान से एकदम ध्यान से बिल्कुल ध्यान से इसमें से पिछले साल का कोई इंकम अगर मुझे इस साल मिला है तो मुझे माइनस करना चाहिए क्या opening outstanding minus करना चाहिए मुझे क्या opening outstanding है के नहीं जी सर और पिछले बार का बाकी कितना है और कितना minus करना चाहिए जवाब दीजिए कौन-कौन देता है पिछले साल का outstanding minus करना चाहिए जवाब दीजिए कौन-कौन minus करेगा पिछले साल का outstanding जवाब दीजिए पिछले साल का minus होना चाहिए opening outstanding हमने last video में लिखा तो समझ लिया और यहाँ भी लिखा है sir opening outstanding minus तो आप बताईए यहाँ से कितना minus किया जाए हरिंदर 1000 रुपे अभी ने 500 रुपे और बताईए कौन-कौन क्या बताता है जल्दी-जल्दी पिछले बार का बखाया कितना minus होना चाहिए प्रिया ने 1000 रुपे प्रियंका ने 500 रुपे रामप्रित 500 रुपे हरिंदर नहीं 500 होगा हरिंदर ने जवाब बदल दिया बिल्कुल सही मेरा कहना है भाई साथ पिछले बार के बाकी जो है वो 1000 रुपे है जरूर लेकिन इसमें जितना पिछली बार का इंकम जोड़ा होगा उसी तो घटाओगे और पिछली बार का इंकम सिर्फ और सिर्फ 500 ही जोड़ा है तो minus only 500 रुपे करेंगे और ये 4000 आएगा इसको आप बताईए सही या गलत ये समझ में आया पिरिया ने जवाब दे दिया 500 रुपे वोईस क्लियर नहीं है कितने बच्चों को वोईस क्लियर नहीं है जल्दी बताईए फटा फट से वोईस क्लियर है एक मिनट चेक करते हैं वोईस नॉट क्लियर एक मिनट एक मिनट क्या दिक्कत आई है शरीता ने कुछ पूछा है हाँ सरीता बोलो क्या पूछ रहे हो सरीता बताईए क्या पूछ रहे हैं आप पता नहीं नहीं आये क्लियर कोई बात नहीं मैं भी क्लियर कर देता हूँ आप इतने ये वाला पॉइंट नूट करिए और ये वाला पॉइंट नूट करिए बस मुझे ये समझाना था अभी वोईस क्लियर नहीं आ रही मैं भी माइक चेंज कर देता हूँ दो मिनट में आप क्योंकि साइद इसकी बैटरी वीक हो गई होगी मैं अभी चेंज कर देता हूं आप इतने इसको नोट करिए बस दो मिनट में अब आज हलो हलो चेक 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 हलो अब बताईए आप वोईस क्लियर है बताईए फटा फट हाँ क्लियर है ठीक कोई बात नहीं है आप नोटिंग करिए चलिए आप नोटिंग करते रहिए मैं एक काम करता हूं मिटा देता हूं और इस पे एक आप से कोईशन पूछ लिया जाए दो तिन कोईशन पूछ लेंगा जब हमारा यह एकदम क्लियर हो जाएगा तो फिर हम आगे जलेंगा कोईशन मैंने लिखा कोईशन मैंने लिखा कोईशन मैंने लिखा मैंने क्याएग दो एकजांपल लोगा दोनों का जवाव आपने देना है मैंने लिखा total subscription total subscription received received during the year during the year rupees 10,000 अब during the year कौन सा है मारा ये है मेरा एक चार 2010 से 31,3 2011 तक ठीक subscription outstanding subscription outstanding on 31,3 2010 rupees 1000 इसके बाद subscription advance on 31,3 2010 500 रुपे subscription not area area subscription your subscription not receive not receive rupees forward 21,3 LU तक ये तक शी is उन्हाोई । करफ़््राइसing लिशाएす दी仲े सा हरी गॉआरईशनि अटव को अटिशाए जोð यारा गॉजा है की गॉजा़ अन्हार analysis diabetes आप बताईए कि इस साल की इंकम कितनी होगी जल्दी जल्दी कैलकुलेट करके बताईए इस साल की इंकम कितनी होगी वो इस हर किसी को आ रही है तो बताईए इस साल की इंकम कितनी होगी जल्दी जल्दी बताईए मैं आपके सामने से हट गया हूँ आपको दिया मैंने कैलकुलीट करने के लिए ये देखते हैं कितने बच्चे बताते हैं जल्दी जल्दी कि अभी जल्दी दिखाई जल्दी लिगाई झाल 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 आगे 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 तुछे की चार्जर में कनेक्स करने के लिए झाल आतु तुछे क्तशर आगे प्लोलभी दोने दीं तुछे कर दोने दागे मादे की अगे आतुछ विएख कर दिया थुछ शूट आगे आगे दिया है यारां आज़ माम को बच्चों ने चलियो चलियो चक्यै कर लेतों मैं इसी के साइड में लिख देताऊ ठीक है इसी के साइड में लिख देता हूं ताकि मेरा यह ओने टेना total receive total receive total receive कितना है मेरा 10,000 done इसके बाद subscription 31-3-2-0-0-0 अब बताइए मुझे 31-3-2-0-0-0 और हमें बनाना है 31-3-2-0-0-0-0-0 तो ये पिछला साल हो गया ना तो पिछले साल का outstanding है तो पिछले साल का outstanding minus होना चाहिए minus कर देंगे 1,000 इसके बाद subscription advance पिछले साल advance मिला है तो पिछले साल का advance का मतलब opening advance opening advance क्या होना चाहिए opening advance प्लस होना चाहिए तो हम plus कर देते हैं कितने 500 रुपे इसके बाद subscription not receive for a year 31st March 2011 और 2011 हमारा यही साल है तो current year का कितना हमारा है current year का 4000 तो current year का outstanding 4000 भी प्लस होना चाहिए और subscription advance इस साल receive किया है हमने अगले साल के लिए तो minus होना चाहिए तो closing advance हमारा 600 minus होना चाहिए total check करते हैं total 10,000 14,500 13,500 minus 600 13,500 12,900 एक बार और calculate कर लेते हैं दस हजार minus 4000 minus 10,000 plus 4000 plus 500 minus 600 minus 1000 12,900 देखते हैं कितने बच्चों का सही जवाब था कितने बच्चों का गलत जवाब था दर्मेंदर का जवाब 12,900 12,900 और 12,900 बिलकुल सही जवाब है 11,000 प्रियंका ने दिया गलत जवाब है एक बच्चों का सही जवाब है एक बार देख लिए किसी वा आंसर में डाउट प्रियंका ने वोल दिया एकष़ दिया एंड इंकमने उथ्षपनिचर ठीक है 12,900 प्रियंका ने भी करेक्ट कर दिया अक्ष्या ने तो जवाब मुझे दिया हैं आप एक्ष्टर सो कुछ बच्चों ने जवाब तो एक्ष्टर सो रुपे दिये हैं गलत जवाब सही जवाब बाराजार नो सो अब आरी है वोईस क्लियर अब आरी है क्लियर वोईस देखिये चेक करियो फटा फट चेक चेक नहीं क्या दिक्कत आरी है भाई वोईस में यह तो चेक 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 नाव क्लियर हलो जहींआरा पीडल में यहां के चेक का universities अब देखिय वे समय जँदे वोईस्थ्ट अब चेक करें आप नाव क्लियर सरीता का भी जवाब वोईस नौट क्लियर है चेक्ट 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 now clear क्लियर आव क्लियर आव जाए आवन क्लियर दो हां जी अब मैंचीबल है क्लियर है वोईस कि अबते है रजजब कि अबते हैं अबते हैं एग कर अदूआ है जितना आपको समझ में आ रहा है आपने इसका जवाब तो दे दिया, नेक्स कोशन भी बोर्ड पर लिख रहा हूं इसका भी जवाब देना जैसे मैंने कहा टोटल सब्सक्रिप्शन रिसीव डूरिंग दे यर दस हजार है अब मैं इसके इंदर एक लाइड कर रहा हूं एक लाइड कर रहा हूं पांच मिनिट में ठीक हो जाएगा माइक चार्च पे हैं इसके अंदर जो दस हजार है इसमें लास्ट येर लास्ट येर का है 200 इंकलूड अब जबाब दीजिए लास्ट येर का 200 इंकलूड है फटा फट जवाब दीजिए ट्रिए लास्ट येर झाल झाल धर्मेंदर का जवाब आ गया 12,700 फरिंदर का गलत हो गया यूट्यूब वाले बच्चे बताएं अभी ने भट 12,700 यूट्यूब वाले बच्चे जवाब नहीं देते ठीक है अब देखें क्या कहता है कोश्चन में कहता है कि भाई जो 10,000 रिसीव करें इसमें पिछले साल के 200 ही इंक्लूड हैं तो पिछले साल का 200 इंक्लूड यानी ओपनिंग आउट्सेंडिंग भले ही मेरा ओपनिंग आउट्सेंडिंग जो है हजार का लेकिन हजार रुपे इसमें नहीं जुड़ा हुआ इसमें सिर्फ 200 ही जुड़ा हुआ है तो जब इसमें 200 जुड़ा हुआ है तो माइनस कितना करना चाहिए जितना जुड़ा हुआ उतना तो दस हजार माइनस प्लस चार हजार प्लस पान सो माइनस आट सो तो जवाग तेरा हजार साथ सो जिसने भी तेरा हजार साथ सो रुपे लिखा था उसका एकदम करेक्ट आंसर है देरा हजार है तेरा हजार है आं बारह जार है तो मैंने तो गलत नहीं जोड लिया दस हजार माइन प्लस प्लस 4500 माइनस चे सो और माइनस दो सो अरे गलत जवाब पिछली तेरा हजार साथ सो आएका अंसर 12,700 सभी बच्चे दे रहे थे 13,700 रुपय आने वाला है देखिए कैसे इसमें तो कोई changes नहीं है मैंने बोला इसके अंदर include है कोई बात नहीं 10,000 रेसीव किये न 10,000 में इस साल के बाकी कितने 4,000 मिल जाएंगे जोड दीजिए अगले साल का कितना advance है minus कर दीजिए पिछली बार के बाकी भले ही 10,000 थे लेकिन 10,000 के 10,000 हमें मिले नहीं है इसका मतलब इसमें नहीं जुड़ा हुआ 10,000 तो सर जितने मिले होंगे उतने ही तो जुड़ा हुआ है कहता है last year का सिरिफ और 200 रुपय जुड़ा हुआ है तो इसका मतलब इसमें 200 ही जुड़ा हुआ है पिछले साल का बाकी सिर्फ 200 ही जुड़ा हुआ है बिलकुल हाँ 200 ही है तो 200 रुपय जुड़ा हुआ है तो माइनस भी तो 200 ही करेंगे तो जवाब आएगा 13,700 रुपय प्रियंका का अभी भी जवाब 12,700 रुपया है अभी चेक करें फटा फट समझ में आया है नहीं आया 13,700 रुपया आएगा आपका नई दस अजार में से क्यों करेंगे टोटल रिसीव तो हमारा ही है ना 10,000 रुपया एक हजार नहीं करेंगे क्यों नहीं करेंगे डॉली एक बार फिर बता दो चलो एक बार फिर बता देते हैं देखे मैं इसे मिटा देता हूँ अब देखिए आपको टोटल सब्सक्रिप्शन यहां क्या लिखा है टोटल रिसीव तो टोटल रिसीव कितना हुआ दस हजार कुछ भी जुड़ा हूँ है भले उससे कोई मतलब नहीं है टोटल रिसीव कितना है 10,000 सिर्फ इसमें 200 ही जुड़ा हूँ है हम पिछले साल का जो ठीक करेंगे ये गलत है उल्टा सीधा है तो इसमें से वो माइनस कर दो अगर कोई पिछले साल का इंकम जुड़ा हुआ है तो पिछले साल का इंकम सिर्फ 200 ही तो जुड़ा है तो 200 माइनस करेंगे अब एडवांस करते हैं पिछले बार किसी ने advance 500 दिये थे तो plus करो, opening advance है 500 रुपे, उसके बाद subscription हमारा receive नहीं हुआ भी तक 4000 रुपे यहां लिखो, उसके बाद advance अगले साल के लिए 600 रुपे और minus करो, तो ये आजाएगा 13700 रुपे, अब बताइए clear है या नहीं है, भरिंदर कहता है 800 रुपे still outstanding, हाँ जी, अभी जब अगले साल करेंगे ना, तो जो ये है ना, 800 रुपे आगे अभी देगा और, आगे देगा, वो सब मैं चर्चा भी करूँगा बाद में, बताइए अब clear है ने, ठीक है, वोईस clear हुआ या नहीं हुआ एक बता दे, नहीं हुआ, नहीं हुआ, नहीं हुआ, नो, चलो, कोई बाद, तो मैं फिर एक काम करता हूँ, हमने आज सिंपल वाले का ये केस देख लिया, और एक ये वाला केस देख लिया, दोनों इंपॉर्टेंट केस है, एक कोशन और मैं देना चाहता था, लेकिन वो इसी बोल पर clear हुआ है, चलिए कोई बात में, यानि सिंपल, इस बेस पे कोश और एक बात और मैं पूछता हूँ, मैं सभी बच्चों से, अगर मैं आपकी क्लास 10 बजे कर दू रात में, तो किसी को कोई दिक्कत है क्या रात में 10 बजे, अगर आपकी क्लास 10 बजे कर दू तो किसी को कोई दिक्कत, क्यूंकि मुझे 10 से फिर आगे लंबा टाइम मिल जा हरिंदर नो प्रॉब्लम, धर्मिंदर नो प्रॉब्लम, सरीता नो एजियर वेस ठीक है, अभी मैं करनी रहा, दस बजे तक का लेकिन होपुली मैं पर्सों से कर दूँगा, तो इसलिए मैंने पहले बता दिया, की के बच्चो मिलते हैं, नेक्स क्लास में, कल सेम टाइम ही क्लास रहेगी, सेम टाइम का मतलब मैसेज भी आ जाएगा, साढ़े आठ बजे सही मैं, नौ बजे करेक्ट स्टार्ट कर तो मिलते हैं हम नेक्स क्लास में कल, और कल ये वाला पोर्शन खतम करेंगे, काफी लंबा है थोड़ा सा ये ये बांखी ये टॉपिक, जिसका दीश में तो कुछ नहीं है, ये तो मुझे दस मिनिट का काम है, दस मिनिट में हो जाएगा, ये में थोड़ा सा समझाना है, थैंक यू सो मुझ, गूदनाइट, तेक केर, बाई बाई झाल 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 प्यों में टॉपिक चल रहा था सब्सक्रिप्शन सब्सक्रिप्शन इसके हंदर हमने सिंब्सक्र याल मैं कुछ questions लिख रहा हूँ board पे आप उसका जवाब दीजिएगा मैं कुछ questions लिख रहा हूँ आप उसका जवाब दीजिएगा total subscription total subscription 10,000 और जो हम काम कर रहे हैं वो कर रहे हैं 31, 3, 2020 के लिए 31, 3, 2020 के लिए इसके बाद opening यह मैं लिखता हूँ subscription area for 31, 2019 रुपीज़ 6,000 इसके बाद लिखा subscription area 4, 31, 3, 2020 पाँच हजार इसके माद लिखा subscription advance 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 on 31, 3, 2019 2,000 इसके माद लिखा subscription advance on यह 4 advance for 31, 3, 2021 रुपीज 4,000 जल्दी जल्दी बताईए income and expenditure में subscription कितना जाएगा फटाफट जवाब दीजिएगा income and expenditure में subscription किया जाएगा जल्दी जल्दी जवाब देना रवी संकर हेलो ठीक है मैं यहाँ format भी बना लेता हूँ आप बताईएगा subscription कितना जाएगा मैं यहाँ बना लेता हूँ total receive total receive total receive के बाद प्लस इसके बाद प्लस माइनस कर लेंगे जवाब दीजिए कितना आएगा जो बच्चे यूट्यूब पे हैं और जो बच्चे आपके class में application पे हैं प्रीमे बश्रूडेंट calculate करिए भाई अब तो बहुत धीरे-धीरे कर रहे हैं देखते हैं जवाब किस-किस काता है हंजी जवाब चाहिए मुझे मितीश साथ हजार धर्मिंदर साथ हजार और भी देखते हैं जवाब आगे आ यहाँ भी अजे ने भी साथ हजार दे दिया चलिए चेक करते हैं टोटल रिसीव दस हजार इसमें से हम कर देंगे क्लोजिंग आउटसेंडिंग प्लस क्लोजिंग आउटसेंडिंग अब क्लोजिंग आउटसेंडिंग कौन सा है आउटसेंडिंग क्लोजिंग यह वाला दो हजार बीस का पांच हजार प्लस कर देंगे opening advance opening advance कौन सा है ये रहा 2000 माइनस कर देंगे opening outstanding opening outstanding केतना है opening outstanding 6000 area का मतलब न outstanding होता है ठीक है माइनस कर देंगे closing advance advance केतना है हमारा 4000 तो हमारा जवाब देखते हैं क्या है 10, 17 और 7000 जिन जिन बच्चों ने जवाब दिया है एकदम सही जवाब है उनके लिए clapping उनके लिए तालिया हंजी छीक है 7000 अब मुझे और जवाब देना आज सवाल और जवाब चलेगा और इस concept को खतम करेंगे माल लो मैं इसमें लिखता यहां पे लिखता एक बच्चा कह रहा था रैड मार्कर से लिखता नहीं है इसलिए मैं चलो अब लिख देता हूं मैं मेरे पास रैड है तो यहां पे लिखता कि include जो है इसमें including including last year last year 3000 अब जवाब बताईए जल्दी जल्दी जवाब बताईए जल्दी जवाब बताईए sir FM की क्लास 9 और 10 पीम विनोध आज FM की क्लास 10-15 पे होगी कल से 9 बजे होगी FM की क्लास और 12 वाले जितने बच्चे हैं कल से 10 बजे मिलेगे कल से 10 बजे और 1st year वाले वी बच्चे कल से 10 बजे 8000 डॉली ने जवाब दे दिया income yes income ही निकालना था जीतू ने जवाब दिया 10,000 और देखते हैं प्रियंका 10,000 धर्मिंदर 10,000 डॉली ने 8,000 दिया था चलिए मैंने कहा देखो ओपनिंग जो एरियर है भले ही 6000 है लेकिन जब मैंने आपको कह दिया कि इस टोटल में जितना जुड़ा हुआ होगा उतना ही माइनस करेंगे और मैंने बोल दिया इसमें सिर्फ 3000 जुड़ा हुआ है तो यहां से हमें 6000 माइनस करने के जगह पे हमें माइनस करना होगा 3000 रुपए और जो की रिजल्ट आएगा मेरा अब 10,000 तो करेक्ट जवाब डॉली इसका है 10,000 बताईए किसी को डाउट 10,000 नितीश ने भी दे दिया 10,000 10,000 रजट ने भी दे दिया अजय ने दिया अरे अजय 4,000 क्या कर रहे हो भाई अजय प्रिया ने भी 10,000 ओके विनो थेंक यू वेलकम यहां तक हर बच्चों को क्लियर है अब मैं जो लाइन लिखने वाला हूँ वो ध्यान से देखिएगा कोश्चन यही है पूरा ठीक है अब एक चीज़ और समझ लेते हैं कि आप बोलोगे सर बाकी तो 6 था 3 तो 3 आगे फ्यूचर में मिलेगा फ्यूचर में 3000 रुपे मिल जाएगा चलिए यहां पर मैं करता हूँ एक और पॉइंट एक और पॉइंट यहां पर 4 के जगह पर लिख देता हूँ ए एट दा यह मैं लिख रहा हूँ एट दा एड दा इएर आप बताइए मैंने यहां पर थोड़ा चेंजर किया है At the year का मतलब होता है कि जो ये बाकी है ना हमारा 5000 ये total है ये total है और for the year का मतलब होता है जो बाकी था ना ये 5000 सिर्फ उसी साल का था ये total है बाकी चाहे इस साल का हो चाहे पिछले साल का हो total बाकी है ये चलिए आप फटा फटा अब मुझे जवाब दीजिए कितने बच्चे दे सकते हैं नहीं तो ये मुझे कराना पड़ेगा जवाब दीजिए क्या आंसर सेम रहेगा दस हजार या बदल जाएगा नितीश ने कहा सर दस हजार ये पुराना ही आंसर है शायद आंसर ये ही रहने वाला है या बदल जाएगा आंसर ये ही रहेगा या बदल जाएगा हरिंदर साह ने कहा सर बदल जाएगा तो बताईए बदलेगा तो कितना आएगा एक आंसर आगए 11,000 जीतु कुमार चलिए मैं कर देता हूँ एक बार कर देता हूँ देखिए इसको मिटा दू मैं इसी के साइड में करता हूँ ठीक है ये वाला है जो दूसरा कोश्चन अभी लिखा है ताकि आपको कमपेरिजन में टोटल देखिए 10,000 था अब इसका मतलब क्या होता है पता एड़ दा इयर जब लिखा होता है तो 5,000 टोटल बांकी आप मुझे बताईए पिछले साल का बांकी कितना था 6,000 हाँ या ना पिछले साल का पिछले साल का बांकी कितना था 6,000 अगर पिछले साल का बांकी 6,000 रुपए था जिसमें से हमें इस साल मिल चुका है 3,000 तो पिछले साल का और भी बांकी रहे गया कितना अब भी बांकी है और कितना बाकी रहे गएा 3000, जोकी in future मिलेगा और ये line क्या समझाता है हमें ये line हमें समझाता है ये line क्या समझाता है total के बारे में ये कहता है क cocoa इस जो 5,000 है न ये total बखाया है तो पिछले बार का और भी 3000 बार मिलेगा तीन हजार तो पुराने वाला इसमें जुड़ा हुआ है, और दो हजार रुपे इस साल का जुड़ा हुआ है, इसका मतलब ये है, तो इसका मतलब जब मैं closing out standing यहां लिखूंगा न, तो पांच की जगह पे लिखना पड़ेगा मुझे दो हजार, समझे बात को, समझे या नह जवाब दीजिए, और बाकी सब कुछ सेम रहने वाला है, बदलाव आया तो आया कहां, सिर्फ एक जगह, तो जवाब आएगा 14, 14 में से 7 गए, तो जवाब है हमारा 7000, 7000 रुपे जवाब है, कितने बच्चों ने दिया था 7000, अगेन बता दीजिए, ओके ठीक है, मैं क्य कहना चाहता था, मैं एक दो और एक्जाम्पल लूँगा, हरिंदर ने 4000 जवाब दिया, देखिए, मैं फिर से देखिए, यहां से यह एक अलग मारकर से लिखते तो आपके लिए, पता नहीं मेरा मारकर कहा गया सारा, मैं अलग मारकर से लिख देता हूँ, ठीक है, चलिए, आप ध्यान दीजिएगा, यह है ब्लू मारकर का, और यह आंसर है रेड मारकर के लिए, ठीक है, जो मैं चेंजिस कर रहा हूँ, अगर मैं लिखता हूँ नहीं, यहां for the year, for the year, तो for the year का मतलब क्या होता है के उसी साल का, तो for the year अगर मैं लिखता हूँ तो इसका मतलब है sentence का 5 हजार इसी साल का बकाया है, ठीक है, तो इसलिए हमने यहाँ पे पूरे पांच हजार लिए, लेकिन अगर मैं लिखता हूँ at the year 5000 तो इसका मतलब होता है ये टोटल बाकी है टोटल का मतलब इस साल का जो बाकी था वो तो है ही अगर कोई पिछला बाकी और भी रह गया है तो इसी में जोट रखा है तो मैंने क्या बताया आपको मिटा देते हैं टोटल हमारा देखा जाये बाकी बताया जा रहा है कि 5000 है टोटल बाकी 5000 है मैं रेड वाले की बात कर रहाँ इसकी टोटल बाकी और पिछले साल का बकाया कितना था पिछले साल का बकाया था हमारा कितने रुपए का? 6,000 का आप बताईए क्या पिछले बार के 6,000 पूरे के पूरे पेमिंट हो गए या नहीं हुए? सिंपल जबाब देजिए पिछली बार का 6,000 बाकी था लेकिन उसमें से सिर्फ कितना रिसीव किया है इसमें जितना जुड़ा होगा वही ही रिसीव किया होगा मैं अमाउंट चेंज कर देता हूँ, कुछ बच्चे परिशान हो रहे हैं तो यह लोग 2,000 2,000 जैसे ही मैंने किया तो ये भी हो जाएगा हमारा 2,000 और ये भी जबाब बदल जाएगा और ये हो जाएगा हमारा 4,2,6,9,000 चार एक मिन्ट दस, पांच, पंदरा, सतरा, सतरा में से छे गए तो 11,000 ये हो जाएगा 11,000 मैंने क्या कहा कि जो हमें ये 10,000 रुपे मिला है ना आप एक एक करके हाँ और ना जल्दी जल्दी बताईएगा 10,000 मिला है इसमें 2000 पिछले साल का जुड़ा है हाँ या ना समझ में आया नहीं आया येस या नो में जल्दी जल्दी बताईएगा येस या नो में जल्दी जल्दी बताईएगा हाँ अगर इस 10,000 में include है 2,000 रुपए तो जब मैं यहाँ पे इसको मैं सही करूँगा यानि यह 10,000 रुपए को जब मैं minus plus करता हूँ न तो इसका मतलब जो पार्ट इसके अंदर जुड़ा हुआ होता है उसी की adjustment करते हैं तो इसलिए हमने यहाँ पे opening outstanding कितना minus किया 2,000 रुपए इसलिए यहाँ opening क्योंकि इस 10,000 में सिर्फ 2,000 ही जुड़ा हुआ है यह समझ में आया आपको यह बात आपको समझ में आई जल्दी बताइए मैं कहना चाहता हूँ इस 10,000 में सिर्फ 2,000 ही जुड़ा हुआ है यह समझ में आया या नहीं येस चलिए अब इसका मतलब आप बोलना चाहते हो सर पिछली बार का पिछली बार का बाकी 6,000 में 2,000 रुपए तो मिल गए दो हजार रुपए मिल गए तो इसका मतलब इसमें से चार हजार रुपए अभी मिले या नहीं मिले जवाब दीजिए मुझे चार हजार रुपए अभी मिले या फिर नहीं मिले फटा फट जवाब दीजिए चार हजार मिले या नहीं मिले दरमेंदर नहीं मिले जवाब देखते जाईए आप अगर चार हजार नहीं मिले तो यह कम मिलेगा यह मिलेगा हमें next year में next year में मिलेगा भाई हा या ना जल्दी बताईए ये कम मिलेगा प्रियंका का भी नहीं जवाब कम मिलेगा ये जल्दी बताईए नहीं मिले कम मिलेगा ये 4000 उपए next year में ठीक है या गलत है इससे agree करते हैं नहीं yes agree करते हैं मिलेगा तो अब जो मैं कहने जा रहा हूँ उसको ध्यान से सुनियेगा मैंने बोला अगर मैं इस red वाले marker को मैं पढ़ू मैं मैंने बोला ये 5000 at the year होता है तो मतलब total मैं लिख देता हूँ जब लिखा होता है ना at the year तो इसका मतलब होता है total बाकी और जब होता है ना for the year इसका मतलब होता है सिर्फ current year का बाकी तो जो मैंने at the year वाला बताना जो ये 5000 है ये 5000 इसी साल का बाकी है ये total है मैंने at the year बोला तो सर जवाब आया ये total है तो टोटल है तो इसका मतलब इसमें total बाकी का मतलब पुराने वाला भी बाकी जुड़ा होगा तो पुराने वाला अभी चार हजार और लेने हैं पुराने साल के तो इसका मतलब चार हजार तो पुराने साल का ही है और अगर चार हजार पुराने साल का है तो एक हजार रुपए सिर्फ इस साल का होगा एक हजार रुपए सिर्फ इस साल का होगा तो जो मैं यहाँ पे closing outstanding लिखूंगा, इस साल का बकाया लिखूंगा मैं, इस साल का बकाया वो कितना आएगा, 1000 रुपे, अब जवाब आएगा 10, 11, 12, 13, 13, 13, 13 में से 3 गए 10, और ये जवाब मैंने बदल दिया, और बदलने के साथ ही आगया 6000, अब बताइए समझ में आया य आ गया, जिसको समझ में नहीं आया, वो raise hand कर दें, voice chat में आ गया clear है, अजे को भी clear है, हरिंदर को भी clear है, ओके, तो ये वाला topic खतम हो गया, देखो for the year वाला होगा न, तो हमें कोई चिंता नहीं करना, तब तो add less हो जाता है, add the year वाला होगा, तो आपको check करना है के कहीं पिछले साल का बकाया है या नहीं है, चलिए एक question और पूछ लिया जाए, जब तक मुझे तसल्ली ना हो जाए, मैं नहीं छोडने वाला, मान लेते हैं एक question और, एक question और बानते हैं, मान लो, ये जो लिखा हुआ है, question तो आप note करोगे, screenshot लेके कर ले ना, YouTube पे भी मैं डाल रहा हूँ, वीडियो जितने बच्चे हैं, यहाँ पे available, मान लो, मैं यहाँ पे इसको cut कर दूँ, कट कर दूँ, अगर मैं इसको cut कर देता हूँ, मतलब यह line है ही नहीं, यह line है ही नहीं, यह line है ही नहीं, अब बताईए, क्या यह answer क्या होगा, मुझे blue वाला भी answer बताएं, और red वाले के हिसाब से भी answer बताएं, ब्लू वाले के हिसाब से भी answer बताएं, और red वाले के भी हिसाब से answer बताएं, बदलेगा answer यह मैं बता देता हूँ, लेकिन क्या होगा आप बताएं, जल्दी जल्दी, quickly, quickly बताएं, answer, दोनों का answer बताएं, लिक के दे देना आप, यह red वाले का answer और यह blue वाले का है, मैं चेक कर लूँगा अभी, कर बताएं, बताएं, हमा देखते हैं किस-किस का अंसर आता है किस-किस का अंसर आता है किस-किस का अंसर आता है किस-किस का अंसर नहीं दे रहे और हमारे एप्लिकेशन पर भी नहीं दे रहे हैं अभी कैलकुलेशन कर रहे हैं दर्मेंदर साथ हजार ग्रीन और तीरह हजार रेड़ अंसर आता है झाल झाल ब्लू एंड रेड साथ हजार एजे कुमार झाल झाल डॉली का दोनों सेम साथ हजार नितीस जा भईया दोबारा बताना क्या बताना है नितीस बताओ देखिए करेक्ट आंसर देख लेते हैं मैंने कहा कि पिछले साल का कुछ नहीं लिखा इसका मतलब क्या है कि जो अगर चेहजार रुपे टोटल जुड़ा हुआ है इसमें तो अगर ओपनिंग आउट्स्रेंडिंग की बात करें तो वो कितना माइनस होना चाहिए वो होना चाहिए 6,000 रुपे अगर टोटल जुड़ा हुआ है अब 6,000 रुपे टोटल था और ये सारा जुड़ा हुआ है इस 10,000 में तो बताईए रिसीव कितना हुआ मिल कितना गया तो मिल गया 6,000 मिल गया 6,000 कुछ बाकी रहा क्या No, No, No कोई बाकी नहीं रहा 0 बाकी तो जो 5,000 है ये इसमें पिछली बार का बाकी 0 तो बाकी कितना रहेगा इस बार का पूरे 5,000 रुपे तो अब जो जवाब होगा अब यहाँ पे हमारा 5,000 रुपे ही एड होने वाला है और माइनस भी 6,000 होने वाला है इसका मतलब दोनों का जवाब 15, 17, 10 एक मिनद 15, 17, 17 में से 10 गए तो दोनों का जवाब जिस जिस बच्चे ने 7,000 दिया वो ध्यान से देखे उनका एकदम सही जवाब था 7,000 दोनों हरिंदर ने भी क्योंकि क्योंकि यहाँ पे जो भी यहाँ पे गीवन है हमारा यहाँ पे 7,000 और 7,000 आप ध्यान से सोचिए हमारा पता है दोनों का आंसर for the year और at the year का आंसर में difference पता है कब आता है जबकि पिछला बाकी था वो सारा नहीं मिल पाया तभी तो difference आएगा पिछला बाकी था वो सारा नहीं मिल पाया तभी difference आएगा क्योंकि अगर मैं यहाँ पे लिखूं 1000 रुपे या मैं यहाँ पे लिख देता हूँ suppose करो 4000 रुपे जुड़ा हुआ है तो बोलोगे sir 2, 6 में से 4 मिले 2 नहीं मिले इसका मतलब अगर टोटल कितना बाकी है वही इस साल का होगा 5000 तो यहाँ पे जवाब है हमारा 77000 तो जितने भी student ने 7000 जवाब दिया एकदम correct यानि ये topic हो गया हमारा खतम अब आते हैं दूसरा इसी का दूसरा part है बड़ा छोटा सा part है तो इसको noting करना चाहेंगे noting कर लीजिएगा इसे देख के अराम से और मैंने देखो 4-5 example बदल बदल के करा है तो सारे example note होने चाहिए तभी आप अच्छे से समझ पाओगे otherwise नहीं समझ पाओगे ठीक है okay done चलिए इसे मिटा देते हैं last topic last topic last topic क्या है when member is given यह तो बड़ा simple से है when member member given जब member given होगा तो क्या करेंगे जब member given होगा तो क्या करेंगे तो हम करेंगे दो टाइप से question पूछा जा सकता है एक only member given और दूसरा हो सकता है member and total receive given गीवन दूसरा हो सकता है member and total receive given ओके जब only member होगा तो example एक्जामपल है एक्जामपल है sports club sports club has 250 member इच पे इच पे 100 sports club है उसके पास 250 member है और इच पे 100 तो यहां पे total subscription क्या आएगा यहां पे जवाब आएगा very simple 200 member है और हर member को देना चाहिए दे या ना दे तो कितने हो गए हमारे यह हो गए 25,000 तो income and expenditure में पता है कितना amount जाएगा 25,000 तो very simple जब हमारा member given होगा तो सर्फ और सर्फ member से multiply करिए वो income में पहुँच जाएगा ठीक है वो income में आ जाएगा लेकिन member and total receive given example यह लेज़े example माल लेते हैं total receive total receive 1000 या 10,000 area area 4000 कौन से year का current year का advance सर अब बहुत सारी बाते लिख रहे हूँ previous year का 2000 and 250 member each pay 100 रुपीस अब बताईए income and expenditure में कितना जाएगा तो जबाब है सर्फ जब member दे देना तो इन सब को नहीं देखा जाता income and expenditure में भेजने के लिए तो इसका जबाब आएगा simply member in 200 is equal to 25,000 रुपे मैं सरिफ ये income कितना recognize होगा वो सिखा रहा हूँ balance sheet में कितना कितना जाएगा वो तो जब मैं इससे आगे start करूँआ उसमें सीखेंगे तो अगर member given है चाहे total amount given हो पिछले साल का बाकी हुआ कि अगर member देना तो जंजट खतम एकदम खतम सीधा member से multiply करिए वो चला जाएगा और भी क्या-क्या चीज़े मैं पूछ सकता हूँ हाँ पहले बस आप member income income की हम बात कर रहे हैं आगे जब balance sheet में जाएंगे न तो और एक बार मैं इसको लिख किया हूँगा सब्सक्रिप्शन को तो आप बताइए इसमें किसी को doubt या मैं एक question suppose करो मैं changes कर रहा हूँ मान लो मैं इसे कर दू 12,000 तो बताइए answer क्या आएगा मैंने इसको कर दिया 12,000 तो बताइए answer क्या आएगा प्रियंका का जवाब भी 7,000 आ गया है बताइए क्या आएगा धर्विंदर 25,000 नितीज 25,000 यूटूब वाले बच्चों ने भी जवाब दे दिया हरिंदर ने 25,000 डॉली का भी जवाब आ गया 25,000 यानि सभी को समझ में आ गया तो सब्सक्रिप्शन के देखे कितने टाइप हो गये फटा फट से देखिए हम सिर्फ income recognize कितना करेंगे इसकी बात कर रहे है हो सकता है एक हमारा simple वाले में for the year word हो और at the year हो इन दोनों में पता differentiate कब होता है जब पिछले साल का कम बाकी मिला हो सारा ना मिला हो अगर पिछले साल का सारा मिल चुका है तो into member से multiply करो और वो सारा का सारा चले जाएगा income side में अभी इतना हमने कर लिया इसको note करिए एकदम फटा फट से एकदम फटा फट note करिए अजय ने भी 25,000 दे दिया प्रिया सिंग ने भी 25,000 जवाब दे दिया है झाल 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 दन नोट हुजए तो बता देना एक छोटा सा कॉंसेप्ट और लिखवाना है दन सर प्रिया ने बोल दिया डन ओके चलिए अगले कॉंसेप्ट पर चलते हैं यहां तक करने के बाद इसे इरेज कर देते हैं इरेज कर दिया जाएं हमने क्या क्या देख लिया तीन टॉपिक फंड बेस्ट अकाउंटिंग देख लिया इस्टाउक कंज्यूम देख लिया और एक सब्सक्रिप्शन देख लिया एक और देखते हैं मेंबर्सिप्ट फी या मैं सिंपल बात करता हूँ फी की फी फी दो तरीके का होता है हमारा एक होता है हमारा एंटरंस फी फी एंटरंस फी क्या होता है यह वन टाइम लिया जाता है वन टाइम वन टाइम या वन टाइम या भी जो इसको लिखेंगे एक होता है हमारा लाइफ लाइफ मेंबर मेंबर्शिफ फी यह लिया जाता है एवरी एंटरी यह सही वर्ड है एवरी एंटरी और एक लिया जाता है लाइफ मेंबर्शिफ फी वन टाइम इन लाइफ और यह आजकल बहुत ट्रेंडिंग में मैं देख रहा हूं कहा कहा देखा है मैंने बहुत जगह देखा है देखिए कई बार क्या होता है आप आप जैसे की मान लो एक बहुत सिंपल सा मैं एक्जामपल लेता हूं अब गर्मी आने ही वाली है तो आप सब फन इन फूड वाव वंडर जो जो है हमारे जितने भी वाटर पार्क हैं वो अगर आप वहां पर बोलेंगे न कि मुझे एक ही बार आना है तो वहां के फीस बोलेंगे वो दो हजार रुपए फीस कितनी बोलेंगे दो हजार वाटर पार्क की बात कर रहा हूं फन इन फूड वगएरा दो हजार रुपए और आप बोलोगे सर दो हजार बस एक ही बार बोलेगा हाँ जी एक बार अगकल आईए फिर दो हजार दीजिएगा आपने बोला कोई कार्ड वार्ड बनता ही क्या है यहां का जिससे कि हमें सस्ता पढ़ जाए बोला हाँ पढ़ता है ना पांच हजार रुपए दीजिए और जितनी मर्जी उतनी बार आईए पूरे साल में जितनी मर्जी उतनी बार आईए पूरे साल में या दो साल के लिए पांच हजार दीजिए और जितनी मन करे उतने आते जाईए नहाते जाईए तो ऐसे सिचुएशन में एक तो है दो हजार जो की एंट्री किया फीज दिया खतम तेस्ट मतलब उसके बाद कोई बेनिफेट नहीं और एक पांच हजार दिया तो एक कार्ड बन जाता है उस पर फोटो वगरा लगा देते हैं वो तो वो लाइफ मेंबर सी फी है एक तरीके स और एक जो है एक बार गए बस बात खतम वो है एंट्रंस फी बहुत जगह होता है इस तरीके का आज कल का तो ट्रेंड हो गया है यह इस तरीके का काम करना मैंने तो एक वाटर पार्क का एक्जामपल लिया है आप किसी मॉल में शॉपिंग करने जाए आप मूवी देखने जाएए वह बोलते हैं सर मेंबर्शिप कार्ड बना दे हर बार 10% डिसकाउंट मिलेगा आपको अगली बार से मेंबर्शिप कार्ड अगर हमारे मेंबर बन जाओगे ने तो जो मूवी 100 रुपे की है ना तो आपको 90 रुपे की पड़ेगी आप ले लेते हो और कई बार होत एक होता है क्योंकि मैं एक non-profit organization हूँ मेरे sports का है club है जो भी है माल लेते हैं मैं cricket खिलवाता हूँ तो cricket खेलने वाले जब आएंगे तो वो पैसे तो देंगे ही देंगे कि भाई मेरे यहाँ पर अगर मेरे ground को use करोगे मेरे सारे equipment को use करोगे तो पैसे देंगे ही तो अगर ए life membership fee तो life membership fee जो है यह हमारे लिए हो जाता है liability liability चोटी चोटी बातों को याद रखना है और जो entrance fee होता है यह होता है income यह होता है income और इसका nature होता है revenue nature revenue nature और life membership fee का nature होता है capital nature capital nature capital nature ठीक है तो देखें fee चार पॉइंट हो गए है याद रखिएगा अब बताइए life membership fee क्या होता है हमारे capital nature कहां जाएगा liability में और इसके अंदर entrance fee क्या होता है हमारा revenue nature क्योंकि यह एक ही बार है तो मेरी income है life membership fee आपने एक बार दिया मुझे तो अब हो 10 साल तक कापकी service देनी पड़ेगी दस साल तक आए जा रही हो आए जा रहे और ना आए जा रहे हो मैं देख रहा हूं चुप चाम मैं वह लहाँ पैसे अपने पार्किंग में भी होता है साइन फैक्ट मैंने फिर अगली बार है पैसे अपने कार्ट दिखा दिया मैंने कर यह फिरी में मजे ले रहा है एक बार देखें तो वह क्या होगा मेरे उपर लाइबलिटी आपको सर्विस दूंगा कल के दिन मानलो मैं वाटर पार्क बंद कर दे तो एंटरंस फीज क्या है हमारे लिए इंकम और लाइफ मेंबर सी फीज क्या है हमारे लिए लाइबलिटी फटाफट इसको भी नोट कर लेजिए किसी को डाउट है तो पूछिए फटाफट किसी को डाउट है तो पूछिए अक्से पूछ रहा है final account chapter मैंने upload कर दिया एक्से आपके application के अंदर ही आप एक बार मुझे screenshot भेजना मैं बता दूँगा final account के कहाँ पर सारे adjustment है become first year के अंदर पूछ रहा है कहाँ है तो मैं एक बार बता दूँगा और question भी बता दूँगा अजय clear dolly done यहाँ dolly है नहीं ठीक है तो आज हमने basic basic चीजे NPO को start करने के लिए कर लिया है अगली class में हम सीखेंगे income and expenditure और हम balance sheet साथ के साथ करेंगे सिर्फ अगली class एक घंटा जाएगा हमारा format समझने में तो next class कितने बज़े है दस बज़े next class है हमारा 10 बज़े तो 10 बज़े मिलेंगे 10 से मैं लंबर टाइम तक लूँगा और हम इसको continue करेंगे good night take care मिलते हैं हम next class के अंदर और next class के अंद अगर इसको अच्छे से revise कर लिया तो बस एक format balance sheet में बनाना है उसमें 102 दिन लगेगा फिर हमारा chapter खतम हो जाएगा 12th standard तक बीकॉम वाला हमारा चलता रहेगा थोड़ा advanced level तक ठीक है good night Priya Singh, good night take care, good night everyone, इसे note कर लिजिए एकदम जटपट नहीं तो screenshot ले लिजिएगा मैंने बता दिया है इसे और कुछ बच्चों की कम कुछ बच्चे कह रहे हैं सीक्वेंस पर नहीं है application अभी डलवाते हैं कल से सारी वीडियो एडिटिंग स्टार्ट हो जाएंगी झालवाते हैं